करोना की इस महमारी के दौर में रोज हमें मतलब मायूस करने वाली खबरे मिलती हैं करोना इतना बढ़ गया, करोना इतना बढ़ गया ऐसे दौर में आज मैं आप लोगों के लिए एक अच्छी खबर लेके आया हूँ पूरे देश में हर सरकार केंदर सरकार के साथ मिलके हर राज्य सरकार अपने अपने राज्य के गरीब लोगों को राशन बांटती है गेहूं, चावल, चीनी लेकिन जब से राशन बटना चालू हुआ देश में गरीबों को राशन लेने में बहुत दिक्कत आती है दुकाने खुलती नहीं हैं लंबी-लंबी लाइने लगती हैं राशन पूरा नहीं मिलता राशन ठीक से नहीं तोला जाता देश भर से शिकायते आती हैं राशन में मिलावट होती हैं पैसे ज्यादा ले लिये जाते हैं किसम किसम की और जिस तरह से जितनी तकलीफें सहनी पिछले पान साल में जब से दिल्ली के अंदर आमाद्मी पार्टी की सरकार आई है, राशन की विवस्था में हमने काफी सुधार की है, दिल्ली के अंदर अब राशन मिलने लगा है लोगों को, दुकाने समय पे खुलने लगी थी, लेकिन आज हमारी कैबिनिट ने सुबह अभी ग्यारा बजे बैठ के जो निरने लिया वो किसी क्रांतिकारी कदम से कम नहीं है आज हम लोगों ने दिल्ली में डोर्स्टेप डिलिवरी ओफ राशन की योजना को मंजूर किया है इस योजना का नाम होगा मुख्यमंत्री घर घर राशन योजना इस योजना के तहट अब लोगों को राशन के दुकान पे नहीं आना पड़ेगा राशन लोगों के गरीब लोगों के घर इज़्जत से पहुँचाया जाएगा तो इस योजना के तहट स्कीम इस तरह से है कि FCI के गोडाउन से गेहूं उठाया जाएगा उसको चक्की में ले जाके आटा बनाया जाएगा आटे के चीनी के और चावल के बोरी में या पैकेट में उनको पैकिंग की जाएगी और वो पैकेट जो है अच्छे साफ सुथ्रे पॉश्टिक राशन के पैकेट हर घर के अंदर राशन जो बेनिफिशरी है उनके घर पे राशन डिलिवर किया जाएगा हर एक को आपशन दिया जाएगा अगर कोई कहेगा कि मुझे तो अपनी दुकान वाले से राशन लेना है वो दुकान वाले से राशन ले सकता है अगर कोई कहेगा कि मुझे हूम डिलिवरी चाहिए राशन की, वो हूम डिलिवरी कर सकता है किसी के ओपर भी सबसे पूछा जाएगा कि आप क्या करना चाहते हो, हूम डिलिवरी के तहट आटा दिया जाएगा गेहुं के जगे आटा दिया जाएगा हमें उम्मीद है कि यह योजना छे से साथ महीने के अंदर यह शुरू हो जाएगा क्योंकि अभी इसके बाद सारी टेंडरिंग होगी सारे कंसल्टन्ट हायर किये जाएंगे तो इसको लागू करने में 6 से 7 महीने लग सकते हैं और इसी के साथ जिस दिन से दिल्ली में home delivery of राशन मुख्यमंतरी घर घर राशन योजना चालू होगी उसी दिन से दिल्ली के अंदर केंदर सरकार की scheme one nation one राशन कार्ड भी लागू कर दी जाएगी केंदर सरकार की scheme है कि पूरे देश के केंदर सरकार की scheme को डोर् स्टेप delivery के साथ हम लागू करने जा रहा है जिस दिन से दोर डेवरी लागू होगी उस दिन से केंदर सरकार का one nation one राशन कार्ड वाली योजना भी लागो हो जाए गी व्यक्तिकत तोर पे मेरे लिए ये बेहत खुशी की बात है जो आज ये क्रांतिकारी कदम दिल्ली में लागो हो रहा है क्योंकि राजनीती में आने के पहले मैं और मनी सिसोधिया जी परिवर्तन नाम की एक संस्था चलाया करते थे दिल्ली की जुग्यबस्तियों के अंदर गरीबों के साथ काम किया करते थे गरीबों के हकी लड़ाई लड़ा करते थे गरीबों को जब राशन नहीं मिलता था उनको राशन दिलाने के लिए मशक्कत किया करते थे हम लोग राइट टू इंफरमेशन के लिए लड़े देश में राइ राशन दिलवाने के लिए किया। लोगों का राशन चोरी हो जाया करता था उन दिनों में। उनको पूरा राशन नहीं मिलता था। सरकारी कागजाद में तो एंट्री हो जाती थी, सरकारी बई खातों में तो एंट्री हो जाती थी कि फलाने को भी राशन दे दिया, फलाने को भी राशन दे दिया, उनके फरजी अंगूठे भी लगा दिये जाते थे, लेकिन जब उन लोगों से जाके पूछते थे तो उनको वो राशन मिलता ही नहीं था, तो इसके उपर जब हम लड़े, राशन का बहुत बड़ा माफिया था, इसके उपर जब हम लड़े, कई बार हमारे उपर हमले भी हुए उन दिनों में, तब हमने सोचा नहीं था कि एक ऐसा समय आएगा, ये 2006, 2005, 2007, 2008 की बात है, तब हमने सोचा नहीं था, ऐसा समय आएगा, जब दिल्ली की जनता और उपर वाला, हमें मौका देंगे, राशन की पूरी विवस्था को साफ करने का, आज मुझे बहुत खुशी है कि, वो लड़ाई जो उन दिनों में लड़ी थी, आज उसको मूल चूल परिवर्तन करने का, हमें मौका म चाहिए, ड्राइविंग लाइसेंस चाहिए, कोई भी लाइसेंस ही है, तो अब डॉर स्टेप डिलिवरी होती है, आपको सरकारी दफ्तरों की लाइनों में नहीं खड़ा होना पड़ता, ऐसे ये डॉर स्टेप डिलिवरी ओफ राशन जो है, घर घर राशन जो हम जा रहे हैं, ये मुझे लगता है कि एक बहुत बड़ा कदम होगा, गवर्नेंस ट्री फार्म्स में, शुक्रिया.